Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ perfect dosa batter की recipe को शेयर करूंगी। तो वो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ दो कटोरी मसूरी चावल लिया है। ये डोसा बनाने के लिए बेस्ट चावल है। वैसे मार्केट में डोसा राइस भी अवेलेबल है, आप चाहें तो वो भी ले सकते हैं। बस बासमती राइस डोसा बनाने के लिए मत लीजिएगा। इसी कटोरी से मेजर करके आधी कटोरी उड़द की धुली हुई दाल लेंगे। दो बड़े चम्मच चना दाल ली है। एक छोटा चम्मच मेथी दाना लिया है और वन फोर्थ कटोरी पोहा लिया है, यानी कि फ्लैटन राइस। इंग्रेडिएंट्स को मेजर करने के लिए आप कोई भी कटोरी या कप को सेट कर लें और उसी के अकॉर्डिंग आप सारे इंग्रेडिएंट्स को मेजर करें। और अगर आपका मेजरमेंट सही होगा तो आपका बैटर भी परफेक्ट ही बनेगा। अब कोई भी बड़ा बर्तन ले लें और इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स को एक साथ हम डाल देंगे। बस हम पोहा को नहीं डालेंगे, उसको हम बाद में ग्राइंडिंग के टाइम पर यूज़ करेंगे। और अब इन सारी इंग्रेडिएंट्स को तीन से चार बार पानी से बहुत अच्छे से धोएंगे, जिससे कि सारी इम्प्योरिटी निकल जाए। तो मैंने यहाँ सभी चीज़ों को तीन बार अच्छे से धो लिया है और अब ये सारी चीज़ें बिल्कुल साफ़ हो गई हैं। और अब हम इसमें पानी डाल देंगे और इसे छः से सात घंटे के लिए ढक कर सोख होने के लिए रखेंगे। ये काम आप मॉर्निंग में भी कर सकती हैं और शाम तक सारी इंग्रेडिएंट्स अच्छे से सोख हो जाएंगी। सात घंटे हो चुके हैं और यहाँ पर हमारी सारी चीज़ें भी अच्छे से सोख हो गई हैं। तो इसका सारा पानी मैं दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लूँगी। और अब एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें ये सारी चीज़ों को ट्रांसफ़र कर लेंगे। साथ ही इसमें पोहा भी ऐड कर देंगे और इसके साथ ही उसे भी ग्राइंड कर लेंगे। मैं इसमें आधा कप पानी भी डाल रही हूँ। जो पानी हमने चावल से निकाला था मैं वही पानी डाल रही हूँ और इसको ग्राइंड कर लेंगे। और अब इसका एक स्मूथ बैटर रेडी करेंगे। बहुत ज़्यादा हमें जो बैटर है उसको फाइन नहीं करना है। तो बैटर हमारा अब रेडी हो गया है और इसको अब मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी किसी दूसरे बर्तन में और इसको हमें फर्मेंट करना है आठ से दस घंटे के लिए।
जार में काफ़ी सारा बैटर लगा हुआ था तो मैंने उसमें थोड़ा पानी डालकर और इस बैटर में उसको मिला दिया है। नमक को हम बाद में यूज़ करेंगे क्योंकि नमक जो होता है वो फर्मेंटेशन को स्लो कर देता है। फर्मेंटेशन काफ़ी हद तक क्लाइमेट पर भी डिपेंड करता है। गर्मी में जल्दी फर्मेंट हो जाता है और सर्दियों में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। और अब हम चेक करेंगे अपने बैटर को, तो हमारा बैटर यहाँ अच्छे से फर्मेंट हो गया है और अब हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। कंसिस्टेंसी को हम मीडियम रखेंगे और जब आपको डोसा बनाना हो तो आप इसमें नमक ऐड करें और डोसा बना लें। बचे हुए बैटर को हम फ्रिज में तीन से चार दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं किसी एयर टाइट बर्तन के। तो हमारा perfect dosa batter ready है।
अंदर।
और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. Have a nice day.